हे एवरीवन, आज का वीडियो होने वाला है बहुत ही यूनिक, क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगी कि आप ai video को कैसे यूनिक तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। बहुत सारे क्रिएटर का आप ai video देखे होंगे जो आपको कैरेक्टर से बताता है कि आपको ai video को कैसे क्रिएट करना है। आज मैं आपको खुद के फ़ोटो से या किसी अपने मनपसंद फ़ोटो से ai video को क्रिएट करना बताऊंगी, वो भी बिल्कुल यूनिक तरीके से। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि आप बेहतरीन तरीके से ai video को कैसे क्रिएट कर सकते हैं और आप इसको क्रिएट करके महीने के लाखों रुपए अर्न कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो में बने रहिए, वीडियो को शुरू करते हैं। कोई भी ai video को क्रिएट करने से पहले हमको सबसे पहले लेना होगा मोटिवेशनल कोट्स। आप जिस भी टॉपिक पे वीडियो बनाना चाहते हैं, चाहे वो मोटिवेशनल टिप्स हो चाहे मोटिवेशनल लाइन हो, आप यहाँ पे पहले गूगल में जाके सर्च कर लीजिएगा। हम यहाँ पे पहले सर्च कर लेते हैं मोटिवेशनल लाइंस इन हिंदी। आप देख सकते हैं मैं सर्च करके रखे हैं मोटिवेशनल लाइंस इन हिंदी। यहाँ पे पहला जो वेबसाइट आया है उसको ओपन कर लेंगे। ये खुल रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो कोट्स आया है, जो कोट्स ऊपर लिखा है वही कोट्स नीचे भी लिखा है। आप देख सकते हैं सारा कोट्स में देख सकते हैं आप, सक्सेस की सबसे खास बात है कि वो मेहनत करने वालों पर फिदा हो जाती है। यही सेम चीज़ नीचे भी लिखा है। आपको जो भी कोट्स लेना हो आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। देख सकते हैं नीचे कितना सारा कोट्स आ गया है। जैसे हम ये वाला ले लेते हैं, इसको लॉन्ग प्रेस करके इसको कॉपी कर लेंगे। इसको यहाँ से लॉन्ग प्रेस कर लेते हैं, इसको कॉपी कर लेंगे। कॉपी कर लिए, अब हम बैक आ जाएंगे। अब हमको वीडियो को जनरेट करना है। वीडियो को जनरेट करने के लिए हम चलेंगे सबसे पहले गूगल क्रोम में। यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं studio studio dot D dot I D और यहाँ पे पहला जो वेबसाइट आया इसको ओपन कर लेंगे। ये खुल रहा है और यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक कर लेंगे और आप देख सकते हैं मेरा डेस्कटॉप साइट में है। अगर आपका नहीं होगा तो आप उसको डेस्कटॉप साइट में खोल लीजिएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं क्रिएट वीडियो के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक ऐड का ऑप्शन है, यहाँ पे आप इसको क्लिक कर लीजिएगा और यहाँ से आपको जो भी फ़ोटो को वीडियो में कन्वर्ट करना है आप उस फोटो को सेलेक्ट कर लीजिएगा। देखिए हम अपना फ़ोटो को सेलेक्ट कर लिए हैं। देखिए ये भी ओपन हो रहा है, इसको अच्छे से ओपन होने देते हैं।
देखिए मेरा ये फ़ोटो यहाँ पे खुल गया। इसको हमको वीडियो में जनरेट करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे स्क्रिप्ट वाले ऑप्शन में जो स्क्रिप्ट को कॉपी किए थे उसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। यहाँ पे हम पेस्ट कर दिए। अब नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे लैंग्वेज का ऑप्शन है। आपको जिस भी लैंग्वेज में वीडियो को क्रिएट करना है आप उस लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लीजिएगा। देखिए हमको हिंदी में सेलेक्ट कर हिंदी में क्रिएट करना है तो हम हिंदी को सेलेक्ट कर लेंगे। हिंदी इंडिया, देख सकते हैं हिंदी इंडिया को हम सेलेक्ट कर लिए हैं। और और अब वॉइस के ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। आपको मेल का आवाज़ लेना है या फीमेल का, आप अपने अनुसार सेलेक्ट कर लीजिएगा। हम फीमेल का आवाज़ ले लेते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर में जनरेट वीडियो का ऑप्शन है, यहाँ पे पर्पल कलर का, इस पर क्लिक कर देंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ओपन हो रहा है। यहाँ पे जनरेट के ऑप्शन में क्लिक कर देंगे और अब ये वीडियो जनरेट होना शुरू हो गया है। देख सकते हैं आप यहाँ पे जनरेट हो रहा है वीडियो। जनरेट होने देते हैं, फिर आपको प्ले करके दिखाएंगे कि वीडियो कैसा लग रहा है। देखिए नेट थोड़ा स्लो है, इसको प्ले करके दिखाते हैं।
जो किसी के फैन है उनका कभी कोई फैन नहीं बनता। आई।
आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। अब इसको हम यहाँ पे डाउनलोड के आइकन पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड अगेन पे क्लिक करेंगे, ये गैलरी में जाके सेव हो गया। अगर आपको कैप्शन लगाना है तो आप काइनमास्टर या फिर कोई भी एडिटर ऐप में जाके, जैसे वी एन एडिटर हो गया, इनशॉट हो गया, उसमें जाके आप यहाँ पे कैप्शन को ऐड कर सकते हैं। तो चलिए हम कर लेते हैं। यहाँ से हम बैक आ जाते हैं और अब हम जाएंगे काइनमास्टर ऐप में। काइनमास्टर ऐप में जाने के बाद अगर आप लॉन्ग क्रिएटर हैं तो आप सिक्सटीन बाई नाइन का रेशियो को सेलेक्ट कर लीजिएगा, या फिर अब या आप शॉर्ट क्रिएटर हैं तो आप नाइन बाई सिक्सटीन का रेशियो सेलेक्ट कर लीजिएगा। कि न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करके नाइन बाई सिक्सटीन का रेशियो सेलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि हम शॉर्ट वीडियो बनाएंगे। क्रिएट पे क्लिक कर देते हैं। देखिए मोबाइल रोटेट हो गया है। अब यहाँ पे हम इमेज एसेट्स पे क्लिक करके बैकग्राउंड, ब्लैक वाला बैकग्राउंड को सेलेक्ट कर लेंगे और इस बैकग्राउंड को जितना मिनट का वीडियो को जनरेट करना है उतना मिनट तक खींच कर कर लेंगे। हम दस सेकंड तक कर लिए हैं क्योंकि वीडियो मेरा छोटा ही होगा इसलिए। अब लेयर के ऑप्शन में जाएंगे, मीडिया पे क्लिक करेंगे और यहाँ से जो वीडियो को डाउनलोड किए हैं अभी उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे।
देखिए आप देख सकते हैं। और यहाँ पे ट्रिम या स्प्लिट में जाएंगे, सॉरी इसको फुल स्क्रीन करने के लिए स्प्लिट स्क्रीन में जाएंगे, यहाँ से स्क्रीन फुल कर लेंगे और यहाँ से हम जितना वीडियो का लेयर है उसके बाद के बैकग्राउंड को कट कर लेंगे। इस पर क्लिक करेंगे, ट्रिम या स्प्लिट में जाएंगे और ट्रिम राइट कर देंगे। ये देख सकते हैं आप प्रोसेस ले रहा है अभी। यहाँ से इसको एक बार सुन लेंगे,
जो किसी के फैन है उनका कभी।
जो किसी के फैन हैं। यहाँ पे हम इसका टेक्स्ट लगा लेंगे, लेयर के ऑप्शन में जाएंगे, टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, जो किसी के फैन हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे फैन गलत हो गया, इसको इंग्लिश में लिख लेंगे फैन, जो किसी के फैन हैं। इसको हम खींचकर आगे से ले आएंगे, शुरू से लगा देंगे मतलब, और इसको यहाँ पे लाके बड़ा कर लेंगे और यहाँ पे इन एनिमेशन में हम इसको पॉप लगा देंगे, ठीक है। और इसको क्लिक करेंगे और इसका कलर पहले हम चेंज कर लेंगे, ब्लैक कलर कर लेते हैं हम यहाँ से। और अब हम बैकग्राउंड को कलर को चूज़ कर लेंगे, यहाँ पे इसको इनेबल करेंगे, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा और हम वाइट बैकग्राउंड को सेलेक्ट कर लेते हैं और इसको फुल कर देंगे, ठीक है। अब हम यहाँ पे आउटलाइन इसमें देंगे ताकि ये और भी अच्छा लगे देखने में। यहाँ पे आउटलाइन को हम इनेबल कर लेंगे और जिस कलर का आउटलाइन आपको देना है आप उसको चूज़ कर लीजिएगा। हम ग्रीन कलर सेलेक्ट कर लेते हैं, इसको थोड़ा कम कर देंगे, इसका कलर थोड़ा सा कम कर देंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है ये। एक बार इसको बैक आ जाएंगे और सुन लेंगे।
जो किसी के फैन है उनका।
जो किसी के फ़ैन है यहाँ से इसको ट्रिम कर देंगे बीच से, या ट्रिम के ऑप्शन में जाएंगे और इसको स्प्लिट कर देंगे, यानी ये बीच से कट हो गया। इसका आप चाहे तो फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं, ए ए फॉन्ट में जाके आपको यहाँ पे जो भी फॉन्ट अच्छा लगे आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। यहाँ पे हम फॉन्ट सेलेक्ट कर लिए, एक बार आपको हम प्ले करके दिखाते हैं।
जो किसी के फैन है उनका कभी।
इसमें उनका कोई फ़ैन नहीं हो सकता, इसको हम एडिट कर लेंगे यहाँ से।
उनका कोई फ़ैन नहीं हो सकता। यहाँ पे फ़ैन फिर से गलत हो गया है, इसको हम इंग्लिश में लिख लेते हैं ताकि यार और भी अच्छा लगे। और इसका भी फॉन्ट हम चेंज कर लेंगे, रोबोटो ब्लैक। अब एक बार इसको हम प्ले करके दिखाते हैं। आप
जो किसी के फैन है उनका कभी कोई फैन नहीं बनता आई।
आप देख सकते हैं ये वाला गलत हम लिख दिए हैं, इसको हम एडिट कर लेंगे। उनका कभी कोई फ़ैन नहीं बनता, ये लिखना है, इसको कट कर देते हैं। उनका कभी कोई फ़ैन नहीं बनता। ये प्रोसेस ले रहा है। अब एक बार हम प्ले करके फिर से सुन लेते हैं।
जो किसी के फैन है उनका कभी कोई फैन नहीं बनता।
आप देख सकते हैं ये वीडियो कंप्लीट हो चुका है। अब आप एरो के बटन पे प्रेस करके यहाँ देख सकते हैं ऊपर जो एरो का बटन है इस पे प्रेस करके इसको या सेव एज ऑडियो पे क्लिक करके इसको एक्सपोर्ट कर लेंगे, यानी ये गैलरी में आप सेव हो रहा है। आप वीडियो को जनरेट करना तो आसानी से सीख गए। आप अपना फ़ोटो या अपने पसंद का किसी भी फ़ोटो से वीडियो को जनरेट कर सकते हैं। अगर आपको बीस वीडियो बनाने के बाद और भी वीडियो आपको अगर फ्री में बनाना हो तो आप इसमें अलग अलग ईमेल आईडी से साइन अप कर लीजिएगा, नहीं तो आपको ये वेबसाइट पैसा मांगना शुरू कर देते हैं। ध्यान रहे इसमें कोई भी ऐसा ईमेल आईडी से लॉगिन नहीं करना है जो आपका प्रोफेशनल ईमेल आईडी हो, जिससे आपका अकाउंट चलता हो। आपको यहाँ पे नॉर्मल जो आपका ईमेल आईडी हो उसी से आपको यहाँ पे लॉगिन करना है। और इस वीडियो को क्रिएट करके आप यूट्यूब, इंस्टा, एफ बी सभी पे आप डाल सकते हैं। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा कि आपको ai video को अपने फ़ोटो से कैसे क्रिएट करना है। अगर आपको अब भी कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दूंगी। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी इंफॉर्मेटिव लगा हो तो please do like, share and subscribe. Thanks for watching.